नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हर महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को Vinayaka chaturthi का व्रत रखा जाता है। इस दिन भगवान गणेश की पूजा करने का विधान है। मान्यता है कि इस दिन भगवान गणेश की पूजा करने से सारे विघ्न दूर होते हैं और जीवन में सुख समृद्धि आती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि सावन Vinayaka chaturthi का व्रत कब है, एक या दो अगस्त को चतुर्थी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है और वर्जित चंद्र दर्शन का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी Vinayaka chaturthi एवं संकष्टी चतुर्थी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Vinayaka chaturthi के दिन व्रती को सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करे और व्रत का संकल्प ले। गणेश चतुर्थी की पूजा दोपहर के समय करने का विधान है। पूजा स्थल को गंगा जल से पवित्र करे और पूजा आरंभ करे। भगवान गणेश को पीले फूलों की माला अर्पित करे, धूप, दीप, नैवेद्य, अक्षत और उनका प्रिय दुर्वा घास अर्पित करे। उसके बाद मिष्ठान या मोदकों का भोग लगाए। आखिर में व्रत की कथा को पढ़े या सुने, भगवान गणेश की आरती करे। श्रावण Vinayaka chaturthi का व्रत साल 2022 में 1 अगस्त 2022 दिन सोमवार को है। पूजा का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर छह मिनट से दोपहर एक बजकर अड़तालीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी बयालीस मिनट की। वर्जित चंद्र दर्शन का समय रहेगा सुबह आठ बजकर इकतालीस मिनट से रात के नौ बजकर सैंतीस मिनट तक। श्रावण शुक्ल चतुर्थी तिथि का आरंभ होगा एक अगस्त की सुबह चार बजकर अट्ठारह मिनट पर और समाप्ति होगी दो अगस्त की सुबह पाँच बजकर तेरह मिनट पर।